मेरे प्रिय शिष्यों, साधकों और आज के हमारे सभी नवीन दर्शकों, मैं बात कर रहा हूँ सितंबर 2017 का महीना आपका, हम सबका किस तरीके से जाएगा। इस राशिफल को बताने से पहले मैं बताना चाहूँगा कि सितंबर 2017 का महीने में कौन से व्रत, पर्व, त्योहार हम सबके लिए इंपॉर्टेंट है। तीन और 17 सितंबर को रवि प्रदोष व्रत है। कॉन्फिडेंस यानी आत्मशक्ति और ध्यान शक्ति को बढ़ाने के लिए श्रेष्ठ माना जाता है। पाँच से सात बजे के बीच में प्रदोष वेला का सर्वोत्तम समय है। बिना नमक के एक समय भोजन करना चाहिए। पाँच सितंबर को अनंत चतुर्दशी व्रत है। छह सितंबर को पूर्णिमा व्रत है और श्राद्ध पक्ष प्रारंभ है। हमारे पूर्वजों को याद करने का सही समय और पूर्णिमा श्राद्ध भी है। चौदह सितंबर को मातृ नवमी श्राद्ध है। उन्नीस सितंबर को सर्वपितृ अमावस्या, बीस सितंबर को माता मह श्राद्ध है और वहीं 21 सितंबर को शारदीय नवरात्रा आरंभ हो जाएँगे। 28 सितंबर को दुर्गाष्टमी है और 29 सितंबर को दुर्गा नवमी। वहीं अंतिम समय में 30 सितंबर को अधर्म पर धर्म की विजय का प्रतीक विजयदशमी पर्व मनाया जाएगा। अगर आपके या परिवार में कोई बच्चा सितंबर महीने में जन्म लेने वाला है और वो बच्चा 9, 10, 17, 18, 27 या 28 तारीख को पैदा होता है तो यह माना जाएगा कि वो गंडमूल नक्षत्र में पैदा होने वाला है। उसकी शांति अगले 27 दिन में जब वही नक्षत्र वापस आए तो करना अनिवार्य होगा। अगर आप सितंबर महीने में कोई यात्रा करना चाहते हैं, शुभ या मांगलिक कार्यों के लिए खरीदारी करना चाहते हैं, तो मैंने आपके लिए शुभ नक्षत्रों और कुछ ग्रहों के कॉम्बिनेशन के आधार पर डेट्स डिसाइड की हैं जो कि आपके लिए शुभ रहेंगी। छह तारीख, आठ, अठारह तारीख, अट्ठाईस और तीस तारीख इन सभी कार्यों के लिए श्रेष्ठ है। अगर आप इनका पालन नहीं कर पाए तो 16, 25 और 26 तारीख को बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। आइए अब बात करते हैं कि सितंबर महीने में ग्रहों का भ्रमण काल कैसा है, कौन कौन से प्लेनेट है जो अपनी पोजीशन को चेंज करने जा रहे हैं। सबसे बड़ा उलटफेर करने जा रहे हैं देवताओं के गुरु बृहस्पति। 12 सितंबर को कन्या राशि को छोड़ अपने शत्रु यानी दैत्य गुरु शुक्राचार्य के तुला राशि में प्रवेश करेंगे। शुक्र 15 सितंबर को कर्क राशि से सिंह राशि में प्रवेश करेंगे। सूर्य 16 सितंबर को सिंह राशि से निकलकर कन्या राशि में जाकर नीचारोही रहेंगे। वहीं बुध 27 सितंबर को सिंह राशि से निकलकर कन्या राशि में प्रवेश करेंगे। यह तो हुई सितंबर महीने की खास बातें। सितंबर महीना और तुला राशि का भविष्यफल, आइए जानते हैं इस महीने तुला राशि वाले लोगों का ग्राफ क्या कहता है। देखिए, इस वक्त टेलीविजन की स्क्रीन पर जो ग्राफ आपको दिख रहा है, हेल्थ एंड वेल्थ 40% कमजोर, वहीं एजुकेशन एंड करियर का हाल 70% बहुत बढ़िया, फैमिली एंड फ्रेंड्स 55%, वहीं बिजनेस एंड बजट का हाल भी थोड़ा सा कमजोर है, 40% है।
अब आइए देखते हैं कि सितंबर महीने में tula राशि वाले लोगों की Kundali कैसी बन रही है, कौन से प्लैनेट है जो अपनी पोजीशन को चेंज करने जा रहे हैं। इस वक्त आप अपने टेलीविजन की स्क्रीन पर जो Kundali देख रहे हैं, ये tula राशि की गोचर Kundali है। यहां देखिए, सेकंड हाउस में एज यूजुअल शनि विराजमान है, फोर्थ हाउस में केतु, टेंथ हाउस में राहु और शुक्र है, जिसमें शुक्र अपनी पोजीशन को चेंज करेंगे। 15 सितंबर को कर्क राशि से निकलकर सिंह राशि इलेवेंथ हाउस में जाएंगे। वहीं सूर्य, बुध और मंगल ये तीनों प्लैनेट इलेवेंथ हाउस में, जिसमें सूर्य 16 सितंबर को सिंह राशि से कन्या राशि में प्रवेश करेंगे और बुध 27 सितंबर को सिंह से कन्या राशि में प्रवेश करेंगे। और बृहस्पति ट्वेल्थ हाउस में विराजमान है, जो कि 12 सितंबर को कन्या राशि से निकलकर tula राशि में ही आ जाएंगे। अब इनके परिवर्तन से और आने से होगा क्या, ये बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आपकी सेहत और धन की, यानी हेल्थ और वेल्थ की। देखिए, आपकी राशि के जो स्वामी हैं वो शुक्र बनते हैं। कर्म भाव में टेंथ हाउस में राहु के साथ, अतः आपका पूरा ध्यान काम भौतिकता की तरफ रहेगा, लेकिन यूरिनरी किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है। बेहद संयमित और नियमित दिनचर्या का पालन आपको करना चाहिए। वहीं जो वेल्थ है वो धन भाव के लॉर्ड मंगल प्रॉफिट हाउस में और मंगल की चौथी दृष्टि धन भाव पर फाइनेंशियल गेन के लिए समय काफी फेवरेबल रहेगा। इस समय का पूरा पूरा लाभ उठाना चाहिए और जब समय अच्छा होता है, भगवान धन देता है, तो खूब मेहनत करनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं, एजुकेशन एंड करियर की बात करते हैं। 12 SEPTEMBER से देवताओं के गुरु बृहस्पति का आपकी राशि में गोचर स्टूडेंट के पढ़ने के लिए उनके इंटरेस्ट को बढ़ा सकता है। इनके एक प्रकार के ये समझ लीजिए कि ख्वाबों को पूरा करने का वक्त अब आ चुका है, लेकिन इनसे सबक लेकर वे आगे बढ़ पाएंगे। अपना जो पास्ट है उससे सबक लेना चाहिए ताकि आप फिर गलतियां ना करें। एकाग्रचित यानी कॉन्सेंट्रेट करके पढ़ने बैठना चाहिए, कुछ देर ध्यान अवश्य करना चाहिए। वहीं आपने जो सपने देखे वो सपने आपके पूरे हो जाएंगे, लेकिन कर्म में ईमानदारी जरूर रखिएगा। करियर की बात करें तो केतु की सातवीं दृष्टि करियर के लिए बड़ी अपॉर्चुनिटी, अवसर लेकर आ रही है। थोड़ा सी डिप्लोमेसी से काम लेना चाहिए। Media, film line, politics, technology से जुड़े हुए लोग काफी नाम कमा सकते हैं। वहीं ऑफिशियल टूर्स फेवरेबल व ज्यादातर आपके लिए कामगार सिद्ध हो सकते हैं। फैमिली एंड फ्रेंड्स की अगर बात करें तो सेवंथ हाउस के लॉर्ड मंगल प्रॉफिट हाउस में व फिफ्थ हाउस के लॉर्ड शनि सेकंड हाउस में। आप फैमिली को इग्नोर ना करें, बच्चों को भी इग्नोर ना करें, बच्चों को पूरा वक्त दीजिए, उनके साथ तालमेल बिठाना चाहिए, कम्युनिकेशन गैप नहीं होना चाहिए। फ्रेंड्स की अगर बात करें तो माइंड अनस्टेबल, किसी और का गुस्सा अपने खुद के दोस्त पर निकल सकता है।
अपने गुस्से को काबू करके रिश्तों को बनाए रखें, क्योंकि टूटने के बाद गांठ ही बनती है। मंदिर में कोशिश करिएगा मंगलवार को ध्वजा फहराई जाए। बिजनेस एंड बजट की अगर बात करें तो business house seventh lord Mangal eleventh house में, वहां भी भाग्येश बुध व लाभेश सूर्य के साथ देवताओं के गुरु की सातवीं दृष्टि ट्वेल्थ SEPTEMBER के बाद सेवंथ हाउस पर, अतः बिजनेस की रुकी हुई गाड़ी रफ्तार पकड़ेगी। आपकी मेहनत पूर्ण रूप से रंग लेकर आएगी, लेकिन पितृपक्ष का महीना होने के कारण ओवरऑल सेल डाउन रहेगी। लक्ष्मी की पूर्ण कृपा का मंथ कहा जा सकता है। लेकिन अगर बजट की बात करें तो अच्छी स्ट्रेटेजी से आप बजट भी बना पाएंगे, जिसके परिणाम स्वरूप भविष्य में रिजल्ट की फेवरेबल बने रहने की पूर्ण संभावना बनेगी और फाइनेंशियली गेन बहुत अच्छा हो सकता है। उपाय के लिए श्री साधना आपको अवश्य करनी चाहिए। तो यह था tula राशि का राशि भविष्यफल। Best of luck.
पितरों के ऋण से मुक्त होना असंभव है, क्योंकि उनका स्नेह, समर्पण और वात्सल्य अतुलनीय है। और श्राद्ध पक्ष पितरों के प्रति सच्ची श्रद्धा व समर्पण प्रकट करने का उचित अवसर होता है। यदि आपके परिवार में कलेश के साथ-साथ दाम्पत्य जीवन में अशांति, अकाल मृत्यु, संतान प्राप्ति में बाधा, असाध्य बीमारी के साथ-साथ निरंतर कर्ज जैसी स्थिति बनी रहती है, तो आगामी श्राद्ध पक्ष यानी कि 6 सितंबर से 19 सितंबर तक संपन्न करें पितृ दोष निवारक साधना और प्राप्त करें अपने पूर्वजों का आशीर्वाद। इस साधना सामग्री में आप पाएंगे मंत्र सिद्ध पितृदोष निवारक यंत्र, चांदी निर्मित सर्प सर्पनी, हकीक पत्थर व पितृश्वर माला। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 0291-5190000, 2432625, 98290 26625, 8955896625। Email info at the rate Graho Ka Khel dot com dot I N. Website W W W dot Graho Ka Khel dot com dot I N.